हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है सितंबर की सत्रह तारीख, शाम का समय है। गार्डन में कुछ काम कर रही हूँ तो सोचा आप लोग को भी दिखा दूँ। उससे पहले मेरे गार्डन में खिले हुए हिबिस्कस देख लीजिए। ये येलो वाला हिबिस्कस है, गुच्छे वाला, इसमें दो फ्लावर आज खिले हुए हैं। यहाँ पर ऑरेंज वाला देख रहे हैं, इसमें भी बहुत सारी कलियाँ बनी हुई है। हाइब्रिड गुड़हल है और एक रेड वाला खिला हुआ है, वो भी देखेंगे। ये कल खिल जाएगा। ये भी बहुत प्यारा शेड है। और ये देखिए, ये रेड वाला है। इसी को मैं दूसरे गमले में शिफ्ट करने वाली हूँ। ये रेड वाला जो देख रहे हैं, थोड़े से बड़े गमले में, और काफ़ी अच्छा पेटल है इसका। रेड कलर का फ्लावर खिलता है, गुच्छे वाला, बहुत ही सुंदर। तो देखिए यहाँ पर मैं लेके आ गई हूँ दो हिबिस्कस के प्लांट को। मैं प्लास्टिक के पॉट में शिफ्ट करूँगी। थोड़े से बड़े साइज का पॉट है और इसमें येलो कलर का फ्लावर खिलता है। हाइब्रिड है ये भी, जिसमें बीच में रेड डॉट होता है। तो दो गमले को खाली करना होगा मुझे। तो एक में मिर्ची गुड़हल लगा हुआ है और एक में अपराजिता लगा हुआ है, तो उसी को मैं खाली करूँगी और इनको मैं ग्रो बैग में शिफ्ट करूँगी। जो चावल की बोरी होती है पंद्रह के जी वाला, दस के जी वाला, उसी में मैं इनको लगा दूँगी। अपराजिता ब्लू है, इसमें वाइट भी है, तो वाइट को मैंने कट करके हटा दिया था। ये देखिए यहाँ से मैंने कट कर दिया था। दोनों एक ही प्लांट, एक ही प्लांटर में लगे हुए थे। दो नहीं, चार प्ला-, प्लांट थे इसमें एक साथ लगे हुए। तो यहाँ पर मैंने खाली कर दिया है। थोड़े से रूट्स को कट करूँगी अपराजिता के, और गुड़हल जो है मिर्ची गुड़हल, उनको उसको मैं ऐसे ही लगा दूँगी साइड साइड से मिट्टी निकाल के। तो देखिए यहाँ पर इनको मुझे अलग करना है, तो मैं आपको अलग करके बताती हूँ। और ये देखिए इनको भी मैंने निकाल लिया है। एक हाथ से वीडियो शूट करो और एक हाथ से काम करो तो वो नहीं हो पाता, इसलिए मैं आपको थोड़ा रुक रुक कर दिखाऊंगी काम कर कर करके। तो देखिए इसको मैं कट करती हूँ पहले। यहाँ पर मैंने आरी की सहायता से कट कर दिया है, नीचे के पोर्शन को निकाल दिया है। ये देखिए ये नीचे का हिस्सा है और ये साइड का हिस्सा था। एक प्लांट ये है और मुझे लगता है ये ब्लू सिंगल पेटल है ऐसा, क्योंकि ब्लू भी था इसमें और ये वाइट है, या फिर ये होगा, और ये बाजू वाला तो वाइट है।
और ये ब्लू डबल पेटल है। तो इसके सीड को मैंने निकाल दिया है। एक वीवर्स हैं जिन्होंने मुझे इसके सीड मांगे थे तो मैं उनको सेंड कर दूँगी, निकाल के रख दिया है अलग से। और यहाँ पर मैंने मिट्टी भर दिया है, पुरानी मिट्टी को ही। और इसमें मैं कुछ कंपोस्ट मिलाऊँगी। तो ये वर्मी कंपोस्ट है, फंगीसाइड है और श्री सीवीड ग्रेनुअल है और साथ में ऑर्गेनिक पोटास के ग्रेनुअल हैं। इन सभी चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया, ये देखिए। और दोनों पॉट में मैं आधा आधा डाल दूँगी। और कुछ भी नहीं डालना है मुझे, बस यही वर्मी कंपोस्ट और पोटास। ये देखिए, इस तरह से जड़ के पास। उसके बाद मैं फिर इसको रख दूँगी। और देखिए, इसमें मिली बग लगा हुआ है, इसको मैं हटा देती हूँ हाथ से, क्योंकि एक ही जगह लगा हुआ है और काफ़ी हेल्दी बर्ड्स है ये, नहीं तो अभी तक टूट जाता। तो ये खिलेगा, इसलिए मैं इसको हटाऊँगी नहीं, कट नहीं करूँगी। तो नीचे ठीकरी लगा था, उसको मैंने हटा दिया। और ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैं इसको आपको रख के दिखाऊँगी। और इसमें थोड़ा सा मिट्टी मैं नीचे खोल देती हूँ। इसके रूट्स देखिए, उतने ज़्यादा अभी रूट बाउंड नहीं हुए हैं, क्योंकि शायद मैंने इसे फरवरी के मंथ में रिपोर्ट किया था इसकी रूट प्रूनिंग करके। और ये देखिए इस तरह से दोनों प्लांटर में मैंने लगा दिया है। और देसी हाइब्रिड मिला के मेरे पास लगभग 20-22 प्लांट हैं हिबिस्कस के। और ये दोनों को ग्रो बैग में मैं शिफ्ट कर दूँगी। थोड़ा सा शाम हो गया है तो मैं आपको नहीं दिखा पाऊँगी, इसको मुझे करना है, क्योंकि वीडियो शूट करो और काम करो तो काम होता भी नहीं है समय पर। और एक और प्यारा सा प्लांट फर्स्ट फ्लावर जो खिला है उसको दिखाती हूँ। ये थनबर्जिया है और देखिए इसमें एक खिल गया है, एक बर्ड्स बना है। टोटल दो बर्ड्स बने हुए थे, मुझे पता नहीं था पीछे साइड था इसका फ्लावर, अचानक मेरी नज़र पड़ी तो मैंने सोचा आप लोग को भी दिखा दूँ। और ये देखिए इस तरह से मेरे प्लांट्स चल रहे हैं, परमानेंट प्लांट्स हैं यहाँ पर सारे। तो आज यही दिखाना था।